नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका जो कि HIMACHAL PRADESH की साप्ताहिक पत्रिका है। तो गिरिराज पत्रिका डिस्कस करेंगे जून महीने का गिरिराज पत्रिका का ये हमारा पार्ट सेकंड जो है अभी हम डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन को जो है वो डिटेल से देखेंगे ताकि आने वाले exam में आपको हेल्प मिल सके और इस वीक के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर गिरिराज पत्रिका से या हिमाचल के अदर न्यूज़पेपर से बने हैं करंट अफेयर के, वो सारे जो हैं यहाँ पर कवर हो सकें जो हिमाचल से रिलेट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं how many villages of Kinnaur district will be developed under vibrant village programme. तो एक स्कीम चलाई गई है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, इसके बारे में जानेंगे। परंतु बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के कितने गाँवों को जो है, कितने विलेजेस जो हैं वो इस स्कीम के तहत जो है जिन उनका विकास किया जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि HIMACHAL PRADESH के पाँच विलेजेस हैं जिनका विकास जो है उस योजना के तहत होना है। ये आपने ध्यान रखना है क्यों ये न्यूज़ में आया। पहली बात तो ये गिरिराज पत्रिका में नहीं था, परंतु हिमाचल में वीकली न्यूज़ ये बनती है, इस वीक की मोस्ट इंपॉर्टेंट बनती है। अभी हाल फिलहाल में जो था वो किन्नौर विजिट किया गया। किन्नौर किसके द्वारा विजिट किया गया? तो केंद्रीय मंत्री के द्वारा विजिट किया गया। यूनियन पावर मिनिस्टर जो आर के सिंह है ना, वो यहाँ पर विजिट करने आए थे। तो उन्होंने कहा कि वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम एक चलाया गया है, उसमें पाँच विलेजेस जो हैं वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट के कवर किए जाएँगे। ये पाँच विलेजेस कौन कौन से हैं किन्नौर के? इनमें एक चितकुल आता है, एक लियो विलेज आता है जो हमने पढ़ा था स्पीति नदी के किनारे, एक नाको विलेज आता है, नाको विलेज के अलावा पुह विलेज यहाँ पर आता है और चांगो विलेज यहाँ पर आता है। तो ये पाँच विलेजेस जो हैं वो यहाँ पर आते हैं। कौन कौन से आते हैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ। चितकुल विलेज आता है, लियो विलेज आता है, नाको विलेज आता है, पुह विलेज आता है, चांगो विलेज यहाँ पर आता है। ये आपको पता चल गया कि पाँच विलेज किन्नौर जिले के जो हैं वो इस वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के तहत जो है वो कवर किए जाएँगे। परंतु ये वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम स्कीम है क्या? ये जो है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जो 2022-23 के बजट में जो था वो इंट्रोड्यूस की गई थी, अनाउंस की गई थी। 2022-23 के बजट में अनाउंस की गई तो इसलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। कब तक है? 2025-26 जो है वो 25-26 तक ये चलेगी। क्या होगा इस योजना के तहत? इस योजना के तहत जो है वो विलेजेस डेवलप किए जाएँगे जो नॉर्थन बॉर्डर पर जो है वो स्थित है। अब और वहाँ पर क्या किया जाएगा? वहाँ पर क्वालिटी ऑफ लाइफ लोगों की जो है वो इम्प्रूव की जाएगी बॉर्डर विलेजेस पर। और यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि कौन-कौन से बॉर्डर विलेज हैं ये। ये HIMACHAL PRADESH, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और लद्दाख, इन स्टेट्स के यूनियन टेरिटरी के जो हैं यहाँ पर ये विलेजेस हैं। इस योजना का टारगेट है कि 2963 विलेजेस हमने कवर करने हैं। पहला फेज जो हम चलाएँगे वो 663 विलेजेस उसमें कवर किए जाएँगे। इनमें से पाँच विलेज तो हिमाचल के बता दिए कि हिमाचल के किन्नौर जिले के कवर किए जाएँगे।
और वाइब्रेंट विलेज स्कीम जो है ये प्लान क्रिएट किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, ग्राम पंचायतों को भी यहाँ पर इन्वॉल्व किया जाएगा, उनकी सहायता से किया जाएगा। तो ये सारा आपने जान लिया वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम स्कीम के बारे में। मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, परंतु यहाँ पर एक चीज़ आपने ज़रूर याद रखनी है कि ये पांच विलेजेस हैं, लियो हो गया, नाको हो गया, चितकुल हो गया, पुह हो गया, चांगो हो गया, इनके नाम भी पूछे जा सकते हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड है। अगला क्वेश्चन देखें जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं in how many towns of Himachal Pradesh better sewerage facility will be developed with the French development agency. तो बोलते हैं कि फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी है एक फ्रेंचाइज डी डेवलपमेंट, जिसको ए एफ डी भी कहा गया, इसकी सहायता से जो है वो HIMACHAL PRADESH के कितने शहरों में बेहतरीन सीवरेज की सुविधाएं जो है वो विकसित की जाएंगी। तो HIMACHAL PRADESH के पांच शहरों में, यहाँ पर भी पांच ही है, वहाँ पर पांच विलेजेस थे, यहाँ पर पांच टाउन है। यहाँ पर पांच विलेज टाउन ऐसे हैं जहाँ पर अच्छी सीवरेज फैसिलिटीज़ जो है वो दी जाएगी। अब देखो सीवरेज फैसिलिटीज़ दी जाएंगी, कौन कौन से हैं ये पांच टाउन, एक मनाली आता है, एक बिलासपुर आता है, तीसरे नंबर पर पालमपुर, चौथे नंबर पर नाहन और पांचवें नंबर पर करसोग आता है। यहाँ पर जो है वो दिया जाएगा, ये आपने ध्यान रखना है। और यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई भी मनाली और पालमपुर टाउन में जो है वो प्रोवाइड इसके तहत करवाई जाएगी। स्टेट ने जो है वो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, एम ओ you sign किया है, इसमें आठ सौ सत्रह दशमलव एक दो करोड़ का किया है। इसमें फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी जो है, ए एफ डी जो है, एजेंस फ्रेंचाइज डी डेवलपमेंट जो है, ये छह सौ बारह करोड़ रुपया देगी और बाकी का जो पैसा बच जाता है दो सौ चार करोड़ रुपया वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो दिया जाएगा। तो ये आपको पता चल गया ना कि पांच कौन-कौन से टाउन यहाँ पर आते हैं, तो ये सारा आपने डिटेल से यहाँ पर जान लिया कि कौन-कौन से ये पांच टाउन हैं जहाँ पर ये सुविधाएं जो हैं वो प्रोवाइड करवाई जाएंगी। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये वही है, रिपीट होकर आ गया है एक बार फिर से, परंतु ये इंपॉर्टेंट हो गया। फ्रेंच एजेंसी है, पांच टाउन है HIMACHAL PRADESH के, कौन-कौन से हैं पांच टाउन ये भी पता चल गया। और वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जो आपने ऊपर पढ़ा वहाँ पर पांच गांव कौन-कौन से हैं वो भी आपने पढ़ा, कौन से जिले के हैं वो भी आपने पढ़ा। ठीक है, गिरिराज पत्रिका में कवर हुआ था, हमने भी कवर कर लिया। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Shoolini fair every year celebrated on which month. तो बोलते हैं कि शूलिनी मेला प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। अभी भी शूलिनी मेला चर्चा में था, गिरिराज पत्रिका में मैं दो तीन टाइम से आपको लास्ट के एडिशन से बता रहा हूँ इसके बारे में। अब बोलते हैं कि ये शूलिनी मेला हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग बताना है कि कौन से मंथ में मनाया जाता है। तो हम हिंदू कैलेंडर की बात कर रहे हैं, हिंदू कैलेंडर के आषाढ़ महीने के अकॉर्डिंग जो है ये मनाया जाता है। ऑप्शन ए सही आंसर है। वैसे एग्जैक्टली कब मनाया जाता है तो जून के महीने में ये मनाया जाता है। हिंदू कैलेंडर में आषाढ़ के महीने में मनाया जाता है।
कौन से लेवल है इस मेले का, कौन सा स्टेटस है, तो राज्य स्तरीय इसका स्टेटस है। इसको जो है वो इंटरनेशनल लेवल का दर्जा देने की बात भी कही गई। ये पीछे जैसे अभी बात चली थी तब भी हमने ये डिस्कस किया था। अब हम थोड़ा सा और भी डिटेल से जान लेते हैं। सुलीनी माता जो है वो बघाट रियासत की कुल देवी जो है वो मानी जाती हैं। इस रियासत की ये कुल देवी थी। बघाट रियासत के बारे में हम कल भी पढ़ रहे थे और बघाट रियासत का नाम आपने ध्यान रखना है कि इसके साथ इसको जोड़ा जाता है। और कुल देवी ये जो शूलिनी माता है, माना जाता है कि बघाट के शासकों के द्वारा ही जो था ये मेला प्रारंभ करवाया गया था। माँ शूलिनी यहाँ से प्रसन्न होती हैं और कोई भी प्राकृतिक आपदा, महामारी, इन सब के प्रकोप से जो है वो लोगों की रक्षा जो है वो करती है और खुशहाली जो है वो यहाँ से आती है, ये कहा जाता है। कहा जाता है कि माँ शूलिनी माता जो है वो अपनी बड़ी बहन से मिलने के लिए जो है पालकी में बैठकर जाती है। इनकी बड़ी बहन माँ दुर्गा हैं, जिनसे मिलने के लिए ये जाती हैं। ये मेला तीन दिनों तक चलता है, तीन दिनों तक चलता है। तो यहाँ पर होता क्या है कि माता जो है शूलिनी माता यहाँ पर अपनी बहन के साथ मिलने के लिए पालकी में बैठकर जाती हैं और माँ दुर्गा से जो है ये मिलती हैं जाकर, जो कि इनकी बहन है। और और तीन दिनों तक ये वहीं पर दर्शनार्थ रहती हैं, लोगों को दर्शन वहाँ पर देती हैं। और सोलन शहर का नाम जो था वो माता शूलिनी के नाम पर ही जो है वो पड़ा है। शूलिनी माता का मंदिर भी जो है वो कहाँ पर है, सोलन में स्थित है। तो क्या क्या बातें पता चली? पहली बात आपको सबसे पहली पता चली राज्य स्तरीय मेला है। दूसरी बात पता चली हिंदू कैलेंडर में ये आषाढ़ के महीने के अनुसार और वैसे जनरली जो है वो जून के महीने के अनुसार जो है ये मनाया जाता है। चौथी बात आपको यहाँ से क्या पता चली कि ये मेला तीन दिनों तक जो है वो चलता है। पांचवी बात आपको पता चली कि माता जो है ये अपनी बहन के साथ जो माँ दुर्गा है उनके साथ मिलने के लिए जाती है। छठी बात, सोलन का नाम भी जो है वो इसी के नाम पर पड़ा है। तो ये बातें आपने यहाँ से ध्यान रख ली तो काफ़ी कॉन्सेप्ट आपके यहाँ से क्लियर हो गए। मेले से रिलेटेड कुछ भी पूछा जाता है तो कवर हो जाएगा। बोलते हैं as of September 2022 how many cooperative sector banks branches are there in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि सितंबर 2022 तक HIMACHAL PRADESH में सह सहकारी क्षेत्र में कितने बैंकों की संख्या है। जो HIMACHAL PRADESH कोऑपरेटिव बैंक है वो कितने हैं, यहाँ पर कोऑपरेटिव बैंक की कितनी शाखाएं हैं। अगर हम कोऑपरेटिव बैंक की बात कर रहे हैं तो कोऑपरेटिव बैंक की यहाँ पर फोर फाइव फोर्टी वन ब्रांचेज हैं। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। बात थोड़ी सी डिटेल से कर लेते हैं। देखिए डाटा है हमारे पास सितंबर 2022 तक। तो सितंबर 2022 तक जो है वो HIMACHAL PRADESH का जो ग्रामीण बैंक है जिसकी पोस्टें भी निकली हैं, मैंने बताया भी था आपको, इसमें इसको स्पॉन्सर किया जाता है आरआरबी के द्वारा, रीजनल रूरल बैंक इसको कहते हैं, और इसको स्पॉन्सर पंजाब नेशनल बैंक जो है वो करता है।
ग्रामीण बैंक की 266 ब्रांचेज हैं, 266 लोकेशन पर जो है ब्रांचेज स्थित हैं। और ये जो कोऑपरेटिव बैंक है इसकी 541 ब्रांचेज जो है वो HIMACHAL PRADESH में है। HIMACHAL PRADESH में जो बैंक लीड करते हैं उन बैंक्स का भी आपको पता होना चाहिए। तो HIMACHAL PRADESH में मुख्य रूप से State Bank of India, Punjab National Bank और यूको बैंक, इनकी ब्रांचेज आपने सबसे ज़्यादा देखी होंगी। तो कितनी कितनी ब्रांचेज किस किस बैंक की हैं यहाँ पर, तो पहले तो आप दो बैंकिंग बैंकों की ब्रांचें याद रखें, जो ग्रामीण बैंक है जो दो सौ छियासठ ब्रांचेज इसकी स्थित हैं और दूसरा आप कोऑपरेटिव बैंक की ब्रांचेज ध्यान रखें, 541 ब्रांचेज इसकी हैं। अब बात करते हैं जो यहाँ पर बैंक लीड करते हैं, जैसे State Bank of India, Punjab National Bank और यूको बैंक हो गया। पंजाब नेशनल बैंक की सबसे ज़्यादा 350 ब्रांचेज जो हैं वो यहाँ पर आती हैं, बहुत बार हमने पढ़ा है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की 348 ब्रांचेज जो हैं वो आती हैं। और तीसरे नंबर पर जो यूको बैंक यहाँ पर आता है उसकी 174 ब्रांचेज जो हैं वो यहाँ पर आती हैं, 174 ब्रांचेज आती हैं। तो ये तीन बैंक हो गए और दो एक्स्ट्रा हो गए, ग्रामीण बैंक और कोऑपरेटिव बैंक। इनका आपने ध्यान रखना है कितनी कितनी ब्रांचेज सितंबर 2022 तक जो है वो HIMACHAL PRADESH में आती हैं। ये डाटा कब तक है? सितंबर 2022 तक है, ये भी पता होना चाहिए। कहीं कई बार डाटा ही याद ना रहे आपको और क्वेश्चन ही गलत हो जाए, तो ये आपने जान लिया। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH में as per Himachal Pradesh budget for 2023-24 what is the outlay of tribal development programme. तो बोलते हैं कि ये जो ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम है HIMACHAL PRADESH में, ये ट्रांसलेशन गलत है इसकी, तो इसका बोलते हैं 2023-24 में जो है वो कितना इसका परिव्यय है। जनजातीय विकास कार्यक्रम आप कह सकते हैं। तो जनजातीय विकास कार्यक्रम यानी कि ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम का जो आउटले था, बात की गई थी गिरिराज पत्रिका में इनडायरेक्टली इसकी, परंतु हम डिटेल से बात करते हैं। 857 करोड़ जो है वो इसका क्या है, आउटले है 2023-24 के बजट के अनुसार। लास्ट टाइम हमने गिरिराज पत्रिका में पढ़ा था कि HIMACHAL PRADESH का जो स्टेट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का जो आउटले रहा था वो 9524 करोड़ रुपया जो था वो रहा था। इसमें से शेड्यूल्ड कास्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम का जो था वो 2399 करोड़ रुपया आउटले है, ये हमने लास्ट टाइम पढ़ा था। एक क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन हो गया ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसका है 857 करोड़, ये दूसरा ध्यान रखना है। तीसरा आपने ध्यान रखना है कि बैकवर्ड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए कितना आउटले रखा गया है, तो ये 104 करोड़ रुपया जो है वो रखा गया है। और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम जो है बिसाइड्स हैं अलग से हैं, ये आपने ध्यान रखना है। परंतु ये ज़रूरी हो गया कि कितना जो है वो आउटले है ट्राइबल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम का, ठीक है, ये आपने यहाँ से जान लिया। इतना ही फैक्ट आप यहाँ से ध्यान रखें। तीन क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, ये तीन क्वेश्चन यहाँ से आप नोट कर लें। नोट होनी चाहिए चीज़ें सारी की सारी आपकी जब गिरिराज पत्रिका पढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखें जी, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं match list one and list two. कुछ हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट यहाँ पर पहले तो दिए गए हैं, दूसरे नंबर पर क्या दिया गया है लिस्ट टू में, लिस्ट टू में जो है उनकी कैपेसिटी दी गई है।
तो हम एक एक प्रोजेक्ट की बात करेंगे। गिरिराज पत्रिका में बहुत सारे प्रोजेक्ट दिए गए थे, उन सभी को ही जान लेंगे बेशक, परंतु पहले यहाँ से एक एक प्रोजेक्ट की बात करते हैं जो इम्पोर्टेंट वन मैंने यहाँ पर निकाल के रखे हैं। अब देखिए, एक आंध्रा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, एक गज हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, एक थरोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है और एक बिनवा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। सबसे पहली बात करते हैं आंध्रा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की। ये जो आंध्रा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, ये इसकी कैपेसिटी जो है वो exam में पूछी जा सकती है कि इस इस प्रोजेक्ट की कैपेसिटी जो है वो कितनी है। तो ये प्रोजेक्ट जो है अभी मैच करने से आप यहाँ पर रहने दीजिए, जब मैं पीडीएफ TELEGRAM पर सेंड करूँगा वहाँ पर मैच करना, वहाँ पर प्रैक्टिस करना। अभी ऐसे ही सुनिए, आंध्रा प्रोजेक्ट की कैपेसिटी है 16.95 मेगावाट, ये इसकी कैपेसिटी है, ये आपने ध्यान रखना है। ये प्रोजेक्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट शिमला के रोहड़ू उपमंडल के चड़गांव के समीप जो है वो आता है, ये आपने ध्यान रखना है। इसमें भी जो है वो तीन इसके इकाइयाँ हैं, तीन इसके यूनिट हैं, हर एक यूनिट जो है वो पाँच दशमलव छः पाँच मेगावाट का है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए ये हो गया। अगला है गज परियोजना, गज हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। अभी जो गज हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ये कितने मेगावाट का है? तो गज हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की जब भी बात हो तो आपके मन मन में एकदम से आना चाहिए कि ये प्रोजेक्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, शाहपुर के नज़दीक जो है वो गज जो ब्यास की सहायक नदी है उसमें जो है ये बना हुआ है और 10.5 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है। कितने? 10.5 मेगावाट का। कहाँ पर है? कांगड़ा में है। ये कहाँ पर है? आंध्रा, ये शिमला में है, ये रोहड़ू उपमंडल में जो है वो बढ़ता है। तीसरा आ गया जी थरोट परियोजना। थरोट परियोजना जो है ये लाहौल स्पीति में है, चिनाब नदी की सहायक नदी पर यह बनी हुई है। कितने मेगावाट की है? 12.5 मेगावाट की परियोजना है। है कहाँ पर जी? लाहौल स्पीति में है, चिनाब नदी बेसिन पर जो है ये बनी हुई है, ये आपको पता चल गया। और तीसरी है जी बिनवा परियोजना। बिनवा परियोजना जो है वो इसके बारे में थोड़ा सा बताऊं मैं अगर आपको, तो ये इंपॉर्टेंट परियोजना है और ये जो है 6 मेगावाट की परियोजना है। कितनी? 6 मेगावाट की परियोजना है। ये परियोजना जो है वो कुछ एक दूरी बिनवा नदी पर जो है वो बनी हुई है। बिनवा ब्यास की ही सहायक नदी हुई, कांगड़ा जिले में जो है ये स्थित है, ये कांगड़ा में स्थित है। तो ये आपने जान ली चार परियोजनाएं। मैच आप कर लेंगे जब आपको पीडीएफ यहाँ पर मिलेगी। कुछ और जानकारी भी यहाँ से प्रोवाइड आपको करनी चाहिए। कुछ और बता देता हूँ बेसिक बेसिक। यहाँ पर नाथपा झाकड़ी परियोजना दी गई थी, 1500 मेगावाट की परियोजना है, सतलुज नदी डैम पर जो है ये बनी हुई है। कॉल डैम परियोजना दी गई थी, 800 मेगावाट की जो है ये परियोजना है। लारजी परियोजना दी गई थी, लारजी परियोजना जो है वो 126 मेगावाट की जो है ये परियोजना है। और इसके अलावा जो था वो यहाँ पर जो था वो थरोट परियोजना हमने डिस्कस कर लिया है। कड़छम वांगटू परियोजना थी, कड़छम वांगटू परियोजना 1000 मेगावाट की परियोजना है। बसपा परियोजना दी गई थी, किन्नौर जिले की परियोजना है, 300 मेगावाट की परियोजना है। पार्वती, सिंपल पार्वती प्रोजेक्ट जो है वो दो हज़ार इक्यावन मेगावाट का प्रोजेक्ट है।
और पार्वती प्रोजेक्ट में आपने ध्यान रखना है कि HIMACHAL PRADESH का जो है one of the biggest project है, एनएचपीसी जो है वो इसको एग्जीक्यूट करता है। जो हमने पार्वती टू परियोजना पढ़ी है उसके साथ कंफ्यूज मत कीजिए, अभी आप सिर्फ पार्वती परियोजना ध्यान रखिए। तो ये परियोजनाएँ आपने मेन मेन परियोजनाएँ मैंने आपको बताई। अभी इनका रिटर्न भी मैं पीडीएफ में डेफिनेटली प्रोवाइड करवाऊंगा, इंपॉर्टेंट है क्योंकि तो पीडीएफ में आपको रिटर्न भी मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पीडीएफ तो TELEGRAM पर मिलेगा, वो तो आपको पता ही होगा। बोलते हैं what is the outlay of phase two of JICA mission. तो बोलते हैं कि जाइका जो जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन, कॉपरेशन एजेंसी है उसका मिशन जो चल रहा है यहाँ पर, उसका जो फेज टू चल रहा है, चलाया जाएगा, उसका जो आउटले है वो कितना है। गिरिराज पत्रिका में क्यों आया था, क्या कहा गया था कि गिरिराज पत्रिका में इसको छापा गया, इसकी ज़रूरत पड़ी, तो कहा गया था कि जाइका दो परियोजना जो चल रही है उसके तहत जो है वो कांगड़ा के जो है वो कुछ परियोजनाएँ हैं कांगड़ा ज़िले में चल रही हैं, उनको उनके ऊपर कार्य किया जाएगा। तो जाइका टू फेज़ की हम बात कर रहे हैं, जो फेज़ इसका टू चल रहा है, ये वन जीरो वन जीरो करोड़ रुपए की लागत से जो है वो इसका आउटले रखा गया है। एक हज़ार दस आप कह लीजिए ये इसका आउटले है। फेज टू जो जाइका का है आपने ध्यान रखना है कि इसमें एक हज़ार दस वन जीरो वन जीरो करोड़ रुपया जो है उसका आउटले है और ये स्टेट में चलेगा नौ नौ नाइन ईयर्स के लिए। और 26 मार्च 2021 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो था ये एमओयू जाइका के साथ साइन किया था सेकंड फेज़ का। और आपने ध्यान रखना है कि 2021-22 में इसके लिए 20 करोड़ रुपया और HPCDP HIMACHAL PRADESH को जो है, HIMACHAL PRADESH का जो HPCDP है ये भी 20 करोड़ रुपया जो है वो यहाँ पर देगा, अलॉट करेगा या फिर किया है इस तरह से कह लीजिए। इंपॉर्टेंट है, 1010 करोड़ का ये है। पहली बात आपने ये ध्यान रखनी है, 26 मार्च 2021 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जाइका के साथ एमओयू जो था मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया था इसके इम्प्लीमेंटेशन के, के लिए, और ये सेकंड फेज के लिए किया गया था। पहला फेज हो कंप्लीट है। तो चलो जाइका का जो मिशन चल रहा है उसके बारे में भी आपने डिटेल से जान लिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोलते हैं how much subsidy given per family for house construction under Swarna Jayanti Ashray Yojana. Last month भी ये डिस्कस हुआ था, इस मंथ फिर से डिस्कस हो रहा है। क्यों डिस्कस हो रहा है इस मंथ? एक तो इम्पोर्टेंट है इसलिए डिस्कस हो रहा है, और गिरिराज पत्रिका में एक बार इसके बारे में फिर से दिया गया था। तो कहा जाता है कि ये जो स्वर्ण जयंती आश्रय योजना चल रही है ये घर बनाने के लिए दी जाती है, इसमें सहायता दी जाती है एक दशमलव पाँच लाख, एक लाख पचास हज़ार।
इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। पहले एक लाख पचास हज़ार अमाउंट आप ध्यान रखिए कि इस योजना के तहत दिया जाता है। अब दूसरा आप क्या ध्यान रखेंगे, आप ध्यान रखेंगे कि स्वर्ण जयंती आश्रय योजना के तहत जो है वो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और अदर बैकवर्ड कैटेगरी के जो लोग आते हैं उनको सब्सिडी दी जाती है एक लाख पचास हज़ार per family for the construction of house, ताकि वो घर बना सकें। उनकी एनुअल इनकम का क्राइटेरिया यहाँ पर रखा गया है, वो पचास हज़ार से कम जो है वो होनी चाहिए वार्षिक रूप में। और, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि 2022-23 के लिए 75 करोड़ रुपया जो है वो प्रोवाइड करवाया गया है इस योजना के लिए। दिसंबर 2022 तक जो है वो 4,999 लोग जो है वो यहाँ से फ़ायदा ले चुके हैं। गिरिराज पत्रिका में क्या आया था, ये डाटा तो इम्पोर्टेंट है जो exam पॉइंट ऑफ व्यू से है। गिरिराज पत्रिका में जो डाटा आया था उसमें तो कहानी बताई जाती है कि इस तरह से किसी को फ़ायदा मिला, लाभार्थी ने आभार जताया, तो उस तरह से होता है। परंतु यहाँ से आपने सारे फैक्ट जो था वो इस योजना के बारे में जान लिए। ये जो स्वर्ण जयंती आश्रय योजना है शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी को सब्सिडी इसमें दी जाती है घर बनाने के लिए। एक लाख पचास हज़ार इनकम क्राइटेरिया पचास हज़ार से कम रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं what is the theme of, what is the theme of बोलते हैं वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2023। तो थीम बतानी है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की, जो कि 5 जून को मनाया जाता है, प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है 5 जून को। इसकी थीम 2023 के लिए क्या थी? मैंने TELEGRAM पर भी ये क्वेश्चन क्यूज के रूप में डाला था, बहुत सारे लोगों ने गलत बताया था आंसर। अब इसकी थीम सुनिए, इसकी थीम है solution for plastic pollution, option B जो है वो सही आंसर है। अब आप कहेंगे कि गिरिराज पत्रिका में इस तरह का क्वेश्चन क्यों आ गया, ये तो हमारे HPGK से रिलेट ही नहीं कर रहा। गिरिराज पत्रिका में ये इसलिए आया था क्योंकि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो था वो मनाया गया और वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे में जो था वो अलग-अलग प्रोग्राम जो था वो ऑर्गेनाइज किए गए थे और पर्यावरण संरक्षण को लेकर जो था ये भी कहा गया था कि हम जो हैं वो हर हरित ऊर्जा की ओर जो है हम बढ़ रहे हैं। हम HIMACHAL PRADESH को 2026 तक ग्रीन एनर्जी स्टेट बनाने का टारगेट जो है वो रखते हैं। यहाँ पर सारी डिटेल वही दी गई थी जो मैंने क्वेश्चन के रूप में नहीं डाली, नया क्वेश्चन यहाँ से बना दिया कि हम 50% डिस्काउंट दे रहे हैं e truck, e taxi, e bus खरीदने के लिए। और ये भी कहा गया था कि प्लास्टिक का कोई अल्टरनेट और मिल जाए तो उसके लिए जो है वो काम किया जा रहा है। खासकर सिंगल यूज़ प्लास्टिक की बात की जाती है जब भी की जाती है। हमेशा आप सुनते हैं कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक को लेकर, इसके बैन को लेकर कदम उठाने की बात कही जाती है, परंतु इस सिंगल यूज़ प्लास्टिक में किस तरह की प्लास्टिक जो है वो आती है, जैसे कि आपकी क्या हो गया, स्ट्रॉज हो गई आपकी, प्लास्टिक के छोटे-छोटे बैग्स आते हैं, वो बैग्स हो गए यहाँ पर। और डिस्पोजल आप देखते हैं, चम्मच आते हैं, प्लेट्स आती हैं, वो सारा सिंगल यूज़ प्लास्टिक में आ गया। एक बार इस्तेमाल होता है, फेंक दिया जाता है, उसका फिर से इस्तेमाल भी नहीं किया जाता। तो वो जो है वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक में आते हैं और उन्हीं को लेकर जो है वो कर्व करने की कोशिश जो है वो सरकार कर रही है, ये जो है वो कहा जाता है। और और कुछ प्राइस वगैरह डिस्ट्रीब्यूट किए गए जो कहीं से भी exam पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी नहीं बनते। ये क्वेश्चन बहुत ज़रूरी बनता है पाँच जून का और सॉल्यूशन टू प्लास्टिक पॉल्यूशन, तो ये जो है वो बनता है क्वेश्चन यहाँ से इम्पोर्टेंट। तो ये सब आप यहाँ से ध्यान रखें, खासकर जो हिमाचल के कॉन्टेक्स्ट में बातें की गई वो भी आपके मन में होनी चाहिए, जहन में होनी चाहिए। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who is the current chief of army staff of India. तो आप कहेंगे कि ये क्वेश्चन भी अब कैसे आ गया गिरिराज पत्रिका में? ये क्वेश्चन भी गिरिराज पत्रिका में आया था, कैसे आया था मैं बताता हूँ आपको। देखिए, पहले तो बात करते हैं कि भारत के वर्तमान समय में जो सेनाध्यक्ष हैं, जो आर्मी आर्मी स्टाफ के चीफ हैं, वो कौन है? वो है मनोज पांडे। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा। अब मनोज पांडे हैं, चलो ठीक हो गया। अब आप कहेंगे कि कैसे न्यूज़ में आया था? तो मनोज पांडे जो था ये थल सेना के अध्यक्ष हैं और इनके द्वारा जो था वो शिमला विजिट किया गया। इन्होंने भेंट की HIMAchal PRADESH के गवर्नर, राज्यपाल जो है HIMAchal PRADESH के शिव प्रताप शुक्ल के साथ। यहाँ पर शिमला में आए थे। तो शिमला में जब आए थे, शिमला में क्या है यहाँ पर, शिमला में यहाँ पर जो है वो कमांड है इनकी, जो आर्मी की कमांड है, जिसको आर ट्रैक भी कहा जाता है, आर्मी ट्रेनिंग कमांड भी जिसको कहा जाता है, वो यहाँ पर है। कई बार बात की जाती है कि इसको शिफ्ट कर दिया जाएगा, शिफ्ट कर दिया जाएगा, तो खैर वो तो शिफ्ट करने की बात अलग है, परंतु ये आए थे यहाँ पर, इन्होंने गवर्नर के साथ भेंट की, तो मनोज पांडे इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, आर्मी के ये चीफ हैं, आर्मी स्टाफ के चीफ हैं। अच्छा, हमारे पास आर्मी के अलावा हमारे पास नेवी है, हमारे पास एयरफोर्स है। तो बोलते हैं कि एयरफोर्स के जो चीफ हैं वो कौन है, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो एयर स्टाफ के जो चीफ हैं वो हैं air chief marshal Vivek Ram Chaudhari. Vivek Chaudhary, Vivek Ram Chaudhari ये एयर मार्शल हैं, ए, एयर मार्शल हैं मतलब एयर स्टाफ के चीफ हैं, ये आपने ध्यान रखना है। उसी तरह ऑन द अदर हैंड हम बात करते हैं कि नेवी जो हमारी है, इंडियन जो नेवी है, उसके चीफ कौन है। तो नेवी स्टाफ के चीफ की जब भी अगर बात की जाए तो आपके मन में इनका नाम होना चाहिए। इनका नाम है आर हरि कुमार। आर हरि कुमार जो है ये नेवी स्टाफ के चीफ है, ये आपको पता चल गया। तो ये दोनों चीफ आपने ध्यान, तीनों चीफ आपने ध्यान रखने हैं, जल, थल और वायु के, मतलब आपने नेवी के ध्यान रखने, एयरफोर्स के ध्यान रखने हैं और आर्मी के ध्यान रखने हैं। तो ये हिमाचल से क्वेश्चन रिलेट यहाँ से हो रहा था, इस तरह से हमने क्वेश्चन डिस्कस कर लिया। कोशिश हमेशा यही रहती है कि जो एक सप्ताह में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, चाहे वो गिरिराज पत्रिका में आया हो क्वेश्चन या किसी और न्यूज़पेपर में आया हो, वो हम यहाँ से यहाँ पर कवर कर पाएँ, यहाँ पर डिस्कस कर पाएँ। हिमाचल में क्वेश्चन गलत ही नहीं होगा आपका हिमाचल के exam में अगर कोई करंट अफेयर का क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन देखें जी, क्वेश्चन में बोलते हैं how much subsidy provided under Mukhyamantri Madhu Vikas Yojana. तो बोलते हैं कि मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री मधु विकास योजना एक चलाई गई है, इसमें कितनी सब्सिडी जो है वो दी जाती है। जल्दी से कमेंट करके बता दें। लास्ट एडिशन जो गिरिराज पत्रिका की हुई थी जून महीने का पहला पार्ट, उसमें हमने ये कवर किया था। TELEGRAM पर भी आप क्विज़ प्रैक्टिस कर सकते हैं, पीडीएफ अवेल कर सकते हैं। TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना। प्रीवियस पीडीएफ्स कुछ इंपॉर्टेंट मिल जाएंगी आपको, अभी आने वाली इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिल जाएंगी, फ्री में जो हमने टेस्ट सीरीज चलाई है वो मिल जाएगी आपको। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी। क्विज़ तो आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं वहाँ पर। तो इतना ही है, that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.